Hi guys and welcome back to my YouTube channel. So guys इस वीडियो में मैं Review करने वाला हूँ HJG की तरफ से आने वाली फॉग लाइट का। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एक ये बॉक्स रखा है, ये HJG की तरफ से आने वाले फॉग लाइट है और इसमें हमको टू पीस मिलते हैं, यानी कि एक पेयर जो है हमको इसमें फॉग लाइट का मिलता है। और ये कैसे रहने वाले हैं इस बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और इसका Review भी करूँगा छोटा सा, आपको इसकी ब्राइटनेस भी दिखाऊंगा कैसे रहने वाली है। तो देखते रहिएगा वीडियो को एंड तक। सो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कुछ ऐसा बॉक्स हमको देखने को मिलता है और यहाँ पर लिखा है लिव HJG। और ओरिजिनल की पहचान अगर आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बार कोड बना हुआ है। अगर आप ये एलईडी मार्केट में लेने चाहेंगे तो आपको ये ज़रूर से चेकआउट करना है कि ये लोगो ज़रूर होना चाहिए। और ओरिजिनल की पहचान ये भी होती है, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है लिव HJG। और पहले जो है जो डुप्लीकेट मॉडल आते थे उसमें जो है सिर्फ HJG लिखा आता था, लेकिन जब से इन लाइट वालों को पता लगा कि ये डुप्लीकेट कॉपी बहुत हो चुकी है मार्केट में, तो उन्होंने जो है अपने नाम के आगे लिव HJG लगाना शुरू कर दिया और यहाँ पर ये स्कैनर भी देना शुरू कर दिया। तो ये ओरिजिनल की पहचान होती है। और अगर आपको इसको उल्टा करके दिखाऊँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टिक लगा हुआ है और इसमें जो है हमको कुछ इस तरह के फॉग लाइट देखने को मिलते हैं बॉक्स में। और यहाँ पर आप थोड़े इंस्ट्रक्शन भी पढ़ सकते हैं। और अभी करते हैं इस बॉक्स को ओपन। तो इसमें मैंने स्विच भी मंगाया था, तो स्विच हमको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। ये थ्री वे वाला स्विच है और इसमें हमको थोड़े नट बोल्ट भी मिलते हैं, जैसा आप देख सकते हैं एल एन कीज़ भी है कुछ। तो ये इसमें पूरी किट मिलती है एक। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमको एक क्लैंप भी मिलते हैं और ये क्लैंप हमारी फॉग लाइट के नीचे लगेंगे। तो अभी मैं सबसे पहले एक फॉग लाइट निकालता हूँ और अब आप देख सकते हैं फॉग लाइट हमको कुछ ऐसी देखने को मिलती है। आप क्वालिटी देख सकते हैं इसकी, तो क्वालिटी इसकी मेटल की रहने वाली है और फुल बॉडी जो है इसकी मेटल की बनी हुई है। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर मर्सिडीज़ टाइप का ये लोगो भी बना हुआ है। ये इसकी ग्रिल है जो इसके लेंस को प्रोटेक्ट करती है आगे से। और ये दोनों फॉग लाइट वाटरप्रूफ रहने वाली है। वायर की अगर मैं बात करूं तो वायर अच्छी खासी मोटी है, हालांकि वायर की लेंथ कुछ ज़्यादा नहीं है, वायर की लेंथ कुछ कम ही है, मतलब हम इसको लेंथ ही बना सकते हैं। आगे से जो है और वायर हमको अटैच करनी पड़ेगी। ब्लैक, रेड और येलो। तो येलो रहने वाली है हमारी येलो कलर की और रेड रहेगी हमारी वाइट कलर की। और ब्लैक वायर ये रहेगी हमारी ग्राउंड में, मतलब कि नेगेटिव माइनस ट्वेल्व वोल्ट ये हमारी ब्लैक वायर रहेगी। और अगर आप इसके लेंस के अंदर देखेंगे तो आपको दो एलईडीज़ भी नज़र आ रही होगी। तो ऊपर वाली जो है इसमें येलो है और नीचे वाली जो है वाइट है। और अगर आप इसको ऐसे कर देंगे उल्टा, अब आप देख सकते हैं ये वाई शेप बना रहा है। तो इसीलिए जो है इन फॉग लाइट को दो नाम से जाना जाता है। इसको हम मर्सिडीज़ भी कहते हैं और कुछ लोग जो है वाई मॉडल भी कहते हैं। तो वाई मॉडल ये ऐसे बन जाता है और मर्सिडीज़ जो है ऐसे बन जाता है। लेकिन हमको इसको इंस्टॉल ऐसे ही करना है क्योंकि मेन लाइट हमारी येलो ही रहने वाली है और सेकेंडरी लाइट जो है हमारी वाइट रहेगी। क्योंकि फॉग लाइट का मतलब यही होता है, फॉग लाइट में अगर आपकी येलो लाइट ना हो तो वो फॉग लाइट किसी भी काम की नहीं है। उसी से जो है आपको बारिशों में और फॉग में जो है काफ़ी अच्छा विजिबिलिटी देखने को मिलेगी रात में। तो गाइज़ अभी जो है मैं आपको इसके लाइट का एक बार सैंपल चेक करा देता हूँ। जैसा आप देख सकते हैं सामने एक दीवार है और शाम हो चुकी है, अंधेरा होने को है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ये थोड़ी सी वायरिंग कर ली है, मतलब कि पॉजिटिव जो है पॉजिटिव में लगा लिया और नेगेटिव जो है नेगेटिव में। फॉग लाइट मैंने यहाँ पर कुछ ऐसे लगाई हुई है अभी।
और अभी ये सिर्फ सिंगल पीस है, जैसा कि अभी आपको दिखाई भी दे रहा होगा, ये सिर्फ सिंगल पीस है इसका। और सिंगल पीस की ब्राइटनेस कुछ ऐसी है। और अभी मैं आपको इसका येलो कलर भी चेक कराता हूँ कि येलो कलर की ब्राइटनेस कैसी है। वायर लगा लिया है और अब आप देख सकते हैं, और येलो कलर इसका कुछ ऐसे रहने वाला है। और अब मैं करने वाला हूँ इन फॉग लाइट्स को अपनी कार में install. So guys, fog light जो है अपनी गाड़ी में इंस्टॉल हो चुकी है और गाड़ी को जो है मैं एक अंधेरे वाली जगह पर ले आया हूँ। ये एक रोड है और अभी मैं इसकी येलो कलर वाली जो है फॉग लाइट ऑन करता हूँ। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं ये है इसका येलो कलर। और अगर मैं गाड़ी के बीच में खड़ा हूँ तो अब आप देख सकते हैं लाइट का थ्रो कुछ ऐसा है। सामने से अगर आपको दिखाऊं तो सामने से आप देख सकते हैं ये आंखों में बिल्कुल भी नहीं लग रही है। और इसका फोकस मैंने नीचे की तरफ रखा है, जिससे कि आने जाने वाले या पैदल रोड पर जो लोग चल रहे होंगे उनकी आंखों पर ये लाइट ना लगे। तो फोकस जो है मैंने इसका कुछ इस हिसाब से सेट किया है। और बाकी आप सामने देख सकते हैं रोड पर थ्रो कुछ ऐसा है। बाकी ये काफ़ी दूर तक जा रहा है, लेकिन कैमरे में इतना ही जस्टिफाई हो पा रहा है। और यहाँ पर जो है ब्राइटनेस काफ़ी बढ़िया मिलती है हमको और काफ़ी ब्राइट है। और अभी मैं इसका वाइट कलर ऑन करता हूँ तो अब आप देख सकते हैं वाइट कलर इसका ये कुछ ऐसे लग रहा है। मैंने फोकस में नहीं रखा है तो इसका वाइट कलर ऊपर जा रहा है, जैसा आप देख सकते हैं पेड़ पौधों पर जा रहा है। और वाइट कलर इसका नीचे थोड़ा पड़ता है, लेकिन कैमरे में इतना ही दिख रहा है। और अभी मैं दोबारा से येलो कलर ऑन करता हूँ और अगर मैं दूर जाऊँ तो अभी आप देख सकते हैं तो यहाँ तक मेरी शेडो बन रही है। और अभी मैं वापस से घूमता हूँ अपनी गाड़ी की तरफ, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत गाड़ियाँ भी आ रही है आसपास। और बाकी लाइट आप देख सकते हैं, लाइट का थ्रो कुछ ऐसा है। गाड़ी अपनी बीच में यहाँ पर कुछ ऐसे खड़ी है और रोड पर आप देख सकते हैं। अगर मैं इतना झुक जाऊँ तो ही मेरी आंखों पर ये लाइट्स लगती है। बाकी हल्की हल्की बारिश भी हो रही है और फॉग लाइट का इस्तेमाल बारिश में काफ़ी करने का फ़ायदा भी है। और ये कुछ ऐसे लगाए हैं मैंने, तो ये मैंने थोड़ा इसमें पत्तियाँ वगैरह लगाकर जुगाड़ किया है। मतलब कि इसमें बम्पर में इसके लॉक तो होते हैं, लेकिन फिर भी जो है मुझको एक्स्ट्रा पत्ती इसमें लगानी पड़ी और थोड़ी बहुत जो है इसमें वेल्डिंग भी करानी पड़ी, मतलब पत्तियाँ जो है मुझको बनवानी पड़ी। और क्लैंप इसमें लगे लगाए आए ही थे और मैंने इनकी एडजस्टमेंट भी कर दी है। और एक बार आपको गाड़ी के पीछे से भी दिखाता हूँ लाइट का थ्रो। गाड़ी के पीछे से लाइट का थ्रो कुछ ऐसा है। बाकी ये काफ़ी दूर तक जा रहा है, काफ़ी फीट जो है इसकी ब्राइटनेस काफ़ी दूर तक जाती है। और एक बार वाइट कलर ऑन करता हूँ मैं, तो वाइट कलर आप देख सकते हैं। बाकी सामने से आप देख सकते हैं। अगर मैं एक फॉग लाइट को बंद करूं अपने हाथ से तो अब आप देख सकते हैं ये है एक लाइट का थ्रो। और जैसे ही मैं हाथ हटाता हूँ।
तो फोकस कुछ ऐसा ही रहने वाला है। बाकी इस वीडियो में इतना ही था, करते हैं इस वीडियो को end. So guys I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।